नमस्कार दोस्तों स्वादिष्ट वेंजन में आज हम कटक स्पेसल आलुदम दहीबड़ा बनाएंगे इसके लिए दहीबड़ा आलुदम और भुगनी तयार करेंगे विल्डियो लंबा होने वाला है करप्या इसे इसकी बिल्कुल भी मत कीजिएगा वर्रा कुछ स्टेप्स छूट सकते हैं ये खाने में बहुती स्वादिष्ट होता है और इसका स्वाद भी बहुती यूनिक है तो चलिए बनाते हैं दही बड़ा बनाने के लिए हमने दो कप उड़द की दाल को धो कर अच्छी तरह से 4-5 घंटा भिगो लिया है और ये फूल कर मोटी हो गई है अब हम इसे पीस लेते हैं इसमें कम से कम पारी डालते हुए हम इसे एकदव पेश्ट बना लेंगे हमने यहां पर बिना पानी के दाल पीसी है इसमें हलका पानी की जरुवत पड़ेगी तो हम एक चपच पानी डाल लेते हैं ओड़त की दाल को हमने यहां पर पीस लिया है ये इस तरह का पेश्ट होगा हमने थोड़ा थोड़ा पीसा है क्योंकि उड़त की दाल पीसने में थोड़ा टाइम लगता है अब हम इसे एक बरतन में निकाल लेते हैं यह देखिए कितना गाड़ा पीसा है इसी तरह हम और दाल को भी पीस लेते हैं दाल हमने यहां पर पीस ली है इसे हम एक ही डायरेक्शन में तीन-चार मिनदे के लिए फेट लेते हैं दाल की पिठी को हमने फेट लिया है एकदम हलकी हो गई है अब हम इसे चेक कर लेते हैं यह मक्षन की तरह हलकी होनी चाहिए और पानी पर इस तरह से तैर का आजनी चाहिए अब यह बड़े बनाने के लिए तैयार है तो चलिए हम बड़े बनाते हैं बड़े भी गोने के लिए यहां पर हमने पानी को गुन-गुना गरम कर लिया है इसमें हम एक बड़ी चमच नमक डाल देते हैं और इसे मिक्स कर लेते हैं बड़े बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक चकला पर कॉटन का कपड़ा ले लिया है उसे हम गीला कर लेंगे और हाथ को गीला करके पिठी को इस तरह से सेप देंगे और बड़ो को इसमें डाल देंगे तेल यहाँ पर हमारा गरब हो गया है गैस फ्लेम मीडियम रखेंगे, इसी तरह से हम थोड़े से बड़े कडाई में डाल कर तल लेते हैं, इस तरह से उलट उलट करके हम इन्हें तल लेते हैं, बड़ों को हमने गोल्डन होने तक कर लिया है, अब हम इन्हें निकाल लेते हैं, इस तरह से जर को टेड़ा करेंगे, जिससे की एक्ष्टा तेल जर जर और इसे थाली में डाल लेंगे, अब इसे गरम गरम ही हम पानी में डाल देंगे, सारे बड़ों को हमने तल कर नमक वाले पानी में डाल लिया है, और हम इसे कम से कम आधा से एक घंटा पानी में डिप करके रखेंगे, अब अब गरम हमने डाल की पिठी में नमक रही डाला था, यह नमकिन पानी से ही बड़े नमक को सोख लेंगे, इन बड़ों को जरूरी नहीं एक ही घंटा पानी में रखेंगे, इसे तीन-चार घंटे भी पानी में भिगो कर रख सकते हैं, इसका कुछ नहीं होगा, यह जैसे वैसे ही रहेंगे और यह फूल के मोटे हो जाएंगे, यह हमने पहले डाले थे वे बड़े फूल गए एक दम, आलू दम के साथ जो दही बड़ा बनाएंगे उसके लिए हमने कुछ मसाले तयार किये हैं, दो मिर्ची लिए हैं, और कुछ कड़ी पते, यह हमें बगहार में लगेंगे, और थोड़े से कड़ी पते हैं, 15-20, और 3 मिर्ची लिए और 2 इंच का एक अधरक का टुगडा लिया है, इसे हम पीस लेंगे, काला नमक हैं और सादा रेगुलर नमक हैं, इसे हम बाद में य हम दही में डालेंगे दही बड़ा में डालने के लिए हमने यहाँ पर फ्रेस दही लिया है इसे हमने मत कर थोड़ा पतला किया है अब यह मसाला हम इसमें मिला लेंगे काला नमक भी हम इसमें डाल लेते हैं और यह रेगुलर नमक है इसे भी हम थोड़ा डालेंगे क्योंकि दही बड़ा में भी नमक है यह जो दही बड़े हमने बना कर पानी में डाले थे यह अच्छी तरह से फूल गए है और यह नमक भी सोक लिया है अब हम इने हलके हाथ से निचोड़कर एक दूसरे बरतन में डाल देते हैं दही बड़ों को हमने पानी से निकाल कर निचोड कर रख लिया है अब हम इसके उपर ये मसाला मिला हुआ दही डाल देते हैं दही बड़ों को और स्वादिश बनाने के लिए इनमें हम बगार लगाएंगे दही बड़ा में बगार देने के लिए हमने यहाँ पर तेल चड़ा लिया है गैस ओन कर लिया है अब हम इसमें कड़ी पत्ते डाल देते हैं दो मिरिची भी डाल लेते हैं गैस फ्लेम चलो रखा है यहाँ पर कड़ी पत्ते भी लगबग तयार हो गए हैं और लाल मिर्च भी बन गई है अब हम इसे पगार दही में डाल देते हैं और गैस फ्लेम बंद कर देते हैं यहाँ पर हमने हलकी सी कस्मीरी लाल मिरच का पाउडर लिया है जिससे हमारे दही बड़ा में बहुत अच्छा कलर आएगा दही बड़ा सरु करने के लिए तयार है मटर की घुगनी बनाने के लिए हमने यहाँ पर यलो मटर लिये है जिसे हमने 7-8 घंटे पानी में भिगो लिया है अच्छी तरह से धो लिया है अब हम इसे उबाल लेते हैं इसमें हम दो ग्लास पानी डाल लेंगे थोड़ी हल्दी डाल लेंगे नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे वैसे तो भीगी हुई मटर है एक दो सीटी में सीथ जाएगे अगर आपकी मटर नहीं सीथती है तो इसमें एक पिंच खाने का सोडर डाल सकते हैं अब हम इसे गै यहां पर हमने गैस ओन कर लिया है और कुकर को चड़ा दिया इसे दो सीटी आने तक मेडियम फ्लेम पर सीजने देंगे मटर की भुगनी हमने कुकर में डालके सीजाने के लिए रखी थी अब यहां पर हमारा कुकर ठंडा हो गया है अब इसे खोल लेते हैं हमने बीच में किया था लेकिन हुआ नहीं था तो हमने एक सीटी और दी थी अब एक दम बनकर बढ़िया हो गई है इसे अब हम सर्विक वाउन में निकाल लेते हैं आलू दम दहे बढ़ा बनाने के लिए हमने यहां पर तीन रेसिपीस तयार की है यह दही बढ़ा है यह मटर की गुकनी ह यह आलू दम है आलू दम की रेसिपी आप उपर काड में दी हुए यह लिंक देख लेजिएगा सरू करने के लिए हमने यहां पर हरा धनिया पतला काटकर ले लिया है प्याज है जो छोटी टुकडो में कट कर लिया है पतला नमकी बुजिया है काला नमक है और लाल मिरच ह इसको सारू करने का एक अलगी तरीका है इसे हम सारू करके आपको दिखाते हैं किस तरह सारू किया जाता है यहां हमने दो दही बड़े डाल लिये हैं इसके ओपर हम मटर की गुगनी डाल लेंगे हलका नमक डालेंगे क्योंकि सब चीज में हमारे यहां नमक है और मिर्ची भी डाल लेंगे मिर्ची आप जैसा तीखा खाते हों वैसा डाल लीजिएगा अब इसके ओपर हम आलू दम डालेंगे अब हम इसके ओपर प्यास डाल लेते हैं जो हमने पतले-पतले छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिये हैं हरा धनिया छिटक लेंगे और नमकीन है इसे भी हम इस पर डाल लेते हैं दही बड़ा खाने के बाद इसका जो दही उसे पीते हैं यह बहुत ही स्वाधिश्ट होता है जो लोग कटक के बाहर रहते हैं और इसे खा चुके हैं दही बड़ा और अलुदम को बहुत ही मिस करते हैं अपको अपको हमारी यह ञायओ efaki comment box में डालिए रेसिपी को सेर कीजे लायक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कीजिए बैल दबाना ना बhouल एजिससे हमारी अगली रेसिपी आपको मिलें झाल झाल